नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel newlifeclasses में बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम जानेंगे विश्व के पर्वत, पठार और मैदान से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जो कि SSC, बैंक, RAILWAY का एग्जाम हुआ या किसी भी स्टेट लेवल का एग्जाम हुआ, सब में इम्पोर्टेंट रोल अदा करेगा, आपका बहुत ही यूजफुल होगा। ठीक है, भूगोल सब्जेक्ट से रिलेटेड आता है, इससे संबंधित। ठीक है, तो चलिए जान लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर वीडियो आपको पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो आपको तुरंत के तुरंत मिल सके। तो चलिए, पहला क्वेश्चन जो है वो है, स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर पर्वतों का विस्तार है? तो इसका आंसर है आपका छब्बीस प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पर्वत की गणना किस श्रेणी के स्थलों में की जाती है? द्वितीय श्रेणी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के कितने प्रतिशत जनसंख्या पर्वतों पर निवास करती है? इसका सही आंसर है एक प्रतिशत। विश्व की एक प्रतिशत जो जनसंख्या है वो पर्वतों पर निवास करती है। अगला है, रेडियो सक्रियता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? जॉली ने। ठीक है, अगला जो है, रेडियो सक्रियता का सिद्धांत किससे संबंधित है? पर्वतों की उत्पत्ति से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, पर्वत निर्माणक भूसंतत सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? कोबर ने। इसका सही आंसर है आपका कोबर ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, विश्व के विशाल वलित पर्वतों की रचना कितने मिलियन वर्ष पूर्व हुई थी? इसका आपका सही आंसर है तीस मिलियन वर्ष पूर्व। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है, नवीनतम पर्वतमाला कौन सी है? यूराल। यूराल पर्वतमाला जो है नवीनतम है। अगला जो क्वेश्चन है, हिमालय पर्वत किसके अंतर्गत आता है? नवीन वलित पर्वत के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन है, हिमालय पर्वत की उत्पत्ति किस भू संतति से हुई है? थेथिस। अगला जो क्वेश्चन है, दक्षिणी आल्प्स पर्वत श्रेणी कहाँ स्थित है? इसका आंसर आपका है न्यूजीलैंड में। अगला क्वेश्चन है, कौन सा पर्वत महाद्वीपीय जल विभाजनक के रूप में जाना जाता है? रॉकीज। इसका सही आंसर है रॉकीज। अगला क्वेश्चन है, विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला कौन सी है? इसका सही आंसर है एंडीज। अगला क्वेश्चन है, एंडीज पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? एकांकागुआ। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करें तो विश्व की सबसे ऊंची माउंट एवरेस्ट किस देश में है? तो विश्व की सर्वोच्च जो पर्वत चोटी है माउंट एवरेस्ट, वो नेपाल में है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है, उत्तरी अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट मैकिनले। अगला क्वेश्चन है, स्थल मंडल के कितने प्रतिशत भाग पर पठार पाए जाते हैं? तैंतीस प्रतिशत भाग पर। इसका सही आंसर है तैंतीस प्रतिशत। अगला क्वेश्चन, विश्व की कितनी जनसंख्या पठारों पर निवास करती है? नौ प्रतिशत जनसंख्या पठारों पर निवास करती है विश्व की। इसका सही आंसर है नौ प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, जो पठार चारों ओर से पर्वतमाला से घिरे होते हैं वो क्या कहलाते हैं? अंतरा पर्वतीय पठार कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन, विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? इसका सही आंसर है तिब्बत का पठार। अगला क्वेश्चन है, पोटवार पठार किस देश में स्थित है? इसका सही आंसर है पाकिस्तान में। अगला क्वेश्चन, लोयस पठार कहाँ है? इसका सही आंसर है चीन में। अगला क्वेश्चन है, तिब्बत का पठार कहाँ स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा आपका हिमालय पर्वत और क्यूनलून पर्वत के मध्य में। अगला क्वेश्चन, किस पठार को दुनिया की छत कहा जाता है? पामीर के पठार को। अगला क्वेश्चन, किस पठार से तीन धातु का सर्वाधिक उत्खनन किया जाता है? बोलीविया के पठार से। अगला क्वेश्चन है, स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर मैदान है? इकतालीस प्रतिशत भाग पर। ठीक है, इसका सही आंसर है इकतालीस प्रतिशत। अगला क्वेश्चन, विश्व में फसलों और खाद्य और वस्तुओं का कितने प्रतिशत भाग मैदानों में उगाया जाता है? पचासी प्रतिशत। ठीक है, पचासी प्रतिशत जो खाद्य और वस्तुएं हैं वो मैदानों में उगाया जाता है। ठीक है, विश्व की कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत मैदानों में निवास करती है? ठीक है, नाइन्टी प्रतिशत जो जनसंख्या है वो मैदानों में निवास करती है विश्व की। अगला क्वेश्चन है, सभ्यता का पालना किसे कहा जाता है? पहाड़ को। ठीक है, अगला क्वेश्चन, उत्तर पश्चिमी चीन का मैदान किस प्रकार से बना है? रेत व धूल कणों के जमाव से। अगला क्वेश्चन, संप्राय मैदान का निर्माण किसके द्वारा होता है? नदी के द्वारा। ठीक है, इसका सही आंसर हो जाएगा नदी। पेडिप्लेन मैदान का निर्माण किसके द्वारा होता है? पवन के द्वारा। अगला क्वेश्चन, ड्रेकेन्सबर्ग पर्वत कहाँ है? दक्षिणी अफ्रीका में, साउथ अफ्रीका में है। इसका सही आंसर है दक्षिणी अफ्रीका। मैदान की गणना किस श्रेणी के स्थलों में की जाती है? द्वितीय श्रेणी। ब्लैक हिल नामक पहाड़ी किस देश में है? इसका सही आंसर है संयुक्त राज्य America, United State of America में ब्लैक हिल नामक पहाड़ी है। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
अगला, पिरनीज पर्वत किस दो देशों के मध्य स्थित है? फ्रांस और स्पेन के मध्य। विंध्य पहाड़, पहाड़ नहीं, विंध्य पठार कहाँ स्थित है? सॉरी, विंध्य पठार कहाँ स्थित है? भारत में, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन है, भारत में विंध्य पठार स्थित है। और मैसूरी का पठार कहाँ स्थित है? अमेरिका में, ठीक है। मेसोटा का पठार किस किस के मध्य स्थित है? स्पेन व पुर्तगाल के मध्य में मेसोटा का पठार स्थित है। कारूट मैदानों में यत्र तत्र स्थित अवशिष्ट टीलों को क्या कहा जाता है? हयूंस कहा जाता है। रांची का पट पठार क्या है? एक उत्थित पेल। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा पठार कौन सा है? इसका सही आंसर है तिब्बत का पठार। टेलीग्राफिक पठार कहाँ स्थित है? उत्तरी अटलांटिक महासागर में। तो ये रहे कुछ पर्वत, पठार और मैदानों से रिलेटेड क्वेश्चन जो कि भूगा भूगोल में आएगा, ठीक है। तो भूगोल के बहुत सारे ऐसे और भी क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। उसके लिए आप चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाले सभी वीडियो आपको तुरंत के तुरंत मिलते रहें, ठीक है। और ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर करते रहिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।